Assalamualaikum. Aaj Ki Video Mein Hum ये neck design बनाएंगे जो हमने lace के साथ और डोरी पाइपिंग के साथ तैयार किया है। वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, तो आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, पूरी देखना है और अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर करना है और मुझे कमेंट कर कर भी बताना है कि आपको आज का डिज़ाइन कैसा लगा। चलिए अब हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने ये पेस्टिंग पेपर ले लिया है। इसकी लंबाई हम देख लेते हैं। इसकी लंबाई मेरे पास 17 इंचज़ है और इसकी जो चौड़ाई है वो 10 इंचज़ है। अब हम इसको फोल्ड करेंगे बीच से और जो इसकी स्टिकी साइड है उसको हम अंदर की साइड करेंगे। इस तरह से इसको फोल्ड करके और अब हम नेक के लिए इसका मेजरमेंट करेंगे। सबसे पहले हम इसकी नेक की चौड़ाई के लिए यहाँ पर मेजर करेंगे इसको, तो ये 3.5 इंचज़ पर हम पहले यहाँ पर मार्क कर लेंगे। अब थोड़ा सा नीचे की साइड भी हम 3.5 इंचज़ पर मार्क करेंगे। अब हमें एक निशान जो लगाना है वो 5.5 इंचज़ पर लगाना है और एक जो लगाना है वो हमें 16 इंचज़ पर लगाना है। इस तरह से लगाने के बाद अब हम स्केल ले लेंगे। ये देखिए, स्केल लेकर के अब हमने जो मार्किंग की थी उसको आपस में इस तरह से मिलाएंगे और मिलाने के बाद अब हम इसको एक राउंड शेप नेक के लिए देंगे। लेकिन उससे पहले हमें यहाँ पर एक मार्क कर लेना है, वो है 0.7 इंचज़ पर, यानी कि जब ये हम इसे पूरा खोलकर देखेंगे तो ये 1.5 इंचज़ का हमारे पास जो है चौड़ाई आ जाएगी। अब हमने ये नेक के लिए एक जो शेप है वो राउंड शेप ड्रॉ कर ली है और अब हमें क्या करना है, जो हमने ये यहाँ पर मार्किंग की थी और नीचे की साइड इस तरह से इसको वी बना लेना है। वी बनाने के बाद अब हम यहाँ पर वन वन इंच का मार्जिन लेते चले जाएंगे और इस तरह से मार्किंग करते चले जाएंगे और मार्किंग करने के बाद इसको फिर मार्किंग को हम आपस में मिला देंगे। ये हमें नीचे तक ही एक ही साइज़ का ले लेना है और इसी तरह से हमें इसको आ, मार्किंग करते चले जाना है। ये देखिए, इस तरह से मार्किंग हो गई है। नीचे की साइड पर भी हम स्केल से इसको सीधी इस तरह मार्किंग कर लेते हैं। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। कटिंग हम बहुत सफाई के साथ करेंगे। कटिंग सफाई से होगी तो फिर हमारा डिज़ाइन भी सफाई से बनेगा। अब ये हमारे नेक की भी कटिंग हो गई है और इसकी शेप हमारे पास कुछ इस तरह से आ गई है। अब हम इसे एक कपड़े पर पेस्ट करेंगे और थोड़ा-थोड़ा मार्जिन छोड़ते हुए कटिंग करने के बाद इसको प्रेस से अच्छे से बिठा लेंगे। फिर हम ये एक फेविस्टिक लेंगे, इसको इस तरह से जो कपड़ा हमने एक्स्ट्रा छोड़ा है उसको ऐसे पेस्ट करते चले जाएंगे और इस तरह से इसके जो ये कपड़ा है ये अंदर की साइड फोल्ड होकर के हमारा ये तैयार हो जाएगा। अब हम ये कमीज़ का पीस ले लेते हैं। इस पर हम इसको इस तरह से रखेंगे और पिनअप कर लेंगे। ये पिनअप हो गए हैं। अब हम इसकी बिल्कुल जो हमने ये पेस्टिंग पेपर लगाया है, इसके बिल्कुल बराबर बराबर हम स्टिच लगाते चले जाएँगे और इस तरह हमारी जो कमीज़ पर हमारा ये neck design जो है बन करके तैयार हो जाएगा। इसको ऊपर तक स्टिच लगा लेते हैं। स्टिच लगाने के बाद अब हमने पिन रिमूव कर दी है और थोड़ा थोड़ा मार्जिन छोड़ते हुए इस तरह से कटिंग भी कर ली है। कटिंग करने के बाद छोटे छोटे कट्स लगाएँगे हम और कट्स लगाने के बाद इसको उल्टी साइड से, उल्टी साइड पर हम इसको फोल्ड कर देंगे। ये देखिए, कोने अच्छे से निकाल लेने हैं और इसको इस तरह से फोल्ड करने के बाद प्रेस करके मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये प्रेस हो गया है और मैंने इस तरह से एक मेरे पास ये कपड़ा था और मैंने इसकी डोरी पाइपिंग बना ली है। मैंने एक तरफ इस पर ज़्यादा कपड़ा रखा है और एक साइड में मैंने इसको इस तरह से डोरी लगते हुए पाइपिंग बना ली है। अब हम इसको इस तरह से यहाँ पर रखेंगे और इसके बराबर बराबर स्टिच लगा देंगे। इस तरह से हमारा ये पाइपिंग का बहुत ही खूबसूरत सा गला बन करके तैयार होगा। ये देखिए, अब हम स्टिच लगाना शुरू करते हैं। इस तरह से हम इसको रखेंगे और मशीन का जो बूट है वो हम चेंज कर लेंगे। पाइपिंग वाला बूट लगाने के बाद इस बार हम यहाँ बिल्कुल बराबर बराबर इस पर स्टिच लगाएंगे और इससे हमारी जो पाइपिंग है वो बहुत सफाई के साथ बन करके तैयार होगी और हमें बहुत सफाई के साथ इसको लगाना है। और मेरे पास जो है इसी तरह का ये कपड़ा था, आप चाहें तो इस तरह का कपड़ा तैयार करने के लिए आप किसी भी कपड़े पर थ्रेड से इस तरह लाइन बना करके ऐसे डिज़ाइन वाला कपड़ा तैयार कर सकते हैं, फिर उसकी पाइपिंग बना सकते हैं। ये देखिए, नीचे तक लाने के बाद हमने कपड़े को कट कर दिया है और अब हम इस साइड भी इस तरह से इसको पाइपिंग को रखेंगे और इसके भी ठीक बराबर बराबर हम स्टिच लगाते हुए पाइपिंग को अटैच कर देंगे। और ये हमें बहुत ध्यान से और बहुत सफाई से बिल्कुल किनारे किनारे स्टिच लगानी है, तभी हमारी जो पाइपिंग है वो सफाई के साथ लगेगी। अब इसको लगा करके मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से हमारा ये नेक बन करके तैयार हुआ है। ये देखिए, हमारी ये पाइपिंग लग गई है। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे कपड़े को और यहाँ पर तुरपाई कर लेंगे। अब हमने इस तरह से एक ही कपड़ा ले लिया है, इसको हमने थोड़ी सी वी शेप में लिया है। फोर्टीन इंचज़ इसकी लंबाई है और ऊपर की साइड से ये फोर इंचज़, ये देखिए फोर इंचज़ है और नीचे की साइड से ये थ्री इंचज़ है। अब हमें क्या करना है, जो हमने ये नेक तैयार किया है उसकी गले की गहराई को लेते हुए हमें यहाँ पर इसको रख देना है और अच्छे से पिनअप कर देना है। अब हमने ये पिनअप भी कर लिया है। अब हम इस पर स्टिच लगाएंगे। इस तरह से स्टिच लगाने में यह है कि जो हमारा नेक है वो अच्छे से फिक्स हुआ है, तो हमारा जो स्टिच है वो इधर उधर नहीं होगी और बहुत अच्छी सफाई के साथ ये स्टिच लग करके हमारा नेक बन करके तैयार होगा। अब ये देखिए, इस तरह से हमने ये कपड़ा भी अटैच कर दिया है। और अब मेरे पास ये एक इस तरह से लेस है, बहुत ही खूबसूरत लेस है। अब हम इसको पहले क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम इसे फैब्रिक ग्लू के साथ पेस्ट करेंगे, फिर उसके बाद हम इस पर स्टिच लगाएंगे। क्योंकि फैब्रिक ग्लू से पेस्ट करने से इसमें यह है कि जब हम इसे लगाएंगे ना तो इसमें कोई झोल होगा ना कोई खिंचाव होगा और ये बहुत अच्छे से लेस सेट हो जाएगी। जब हम इस पर स्टिच लगाएंगे तो ये बहुत सफाई के साथ स्टिच लगेगी और बहुत ही इजीली हमारी स्टिच लगेगी। ये देखिए मैंने फैब्रिक ग्लू लगा लिया है। अब हम लेस को इस तरह से रखेंगे और थोड़ा थोड़ा सा ढीला छोड़ते हुए हम इसको इस तरह से नेक पर लगा देंगे। ये जो मैंने लेस ली है ये बहुत सॉफ्ट है, इसलिए ये आराम से हमारी जो राउंड नेक में है वो फोल्ड हो गई है। अगर ये थोड़ी सी जैसे अलग तरह की लेस होती या थोड़ी टाइट लेस होती तो फिर हम इसे राउंड नेक में नहीं लगा सकते थे। तो इसके लिए, इस डिज़ाइन के लिए हमें ये ध्यान रखना है कि हमें जो लेस लेनी है वो बहुत सॉफ्ट लेस को लेना है। हमें जो लेस की लंबाई है वो हमने जहाँ पर वी बनाया है उससे थोड़ी सी नीचे तक लेना है। तो हम क्या करेंगे, जो एक्स्ट्रा लेस है उसको बहुत सफाई के साथ हम ये यहाँ से कट कर देंगे। ये देखिए यहाँ से कट कर दी है। अब हम जो हमें दूसरी साइड पर लेस लगानी है वो भी इसके बराबर से ही लगानी है। वहाँ पर भी हम ये देखिए फैब्रिक ग्लू लगा लेते हैं और बिल्कुल इसको सेट करते हुए हम यहाँ से इसको फिर से पेस्ट करना शुरू करेंगे। और लेस को भी हमें बिल्कुल भी नहीं खींचना है और इसके जो कोने हैं इसको इस तरह से मिलाएंगे तो हमारा ये जो है डिज़ाइन ये बहुत अच्छा लगेगा और बहुत सफाई से भी तैयार होगा। ये देखिए इस तरह से हमें इसको सेट कर लेना है और इस तरह सेट करने के बाद हम इसको बाद में जब ये ग्लू के साथ अच्छे से पेस्ट हो जाएगा, थोड़ी देर हम इसको रखेंगे, फिर उसके बाद हम इस पर स्टिच लगाएंगे। और ये कितना खूबसूरत हमारा डिज़ाइन बन करके तैयार हुआ है। इस तरह जैसे कि हमने नेक पर कोई एम्ब्रॉयडरी कराई हो, हमने इस तरह की इस पर लेस को लगाया है। ये देखिए कितना खूबसूरत हमारा डिज़ाइन बन करके तैयार हुआ है। अब हम यहाँ पर स्टिच लगाएंगे क्योंकि ये ग्लू से अच्छे से सेट हो गया है। और स्टिच लगाने के लिए ये देखिए मैंने इस पर ब्लैक थ्रेड तो नीचे लिया है और वाइट थ्रेड ऊपर लिया है। और अब हम इस पर स्टिच लगाना शुरू करेंगे। स्टिच हमें इस तरह से लगानी है कि हमें जो मशीन की स्टिच है वो लंबी रखनी है और हमें इस तरह से इसको लगाते चले जाना है। मैंने यहाँ से इसको स्टिच लगाने के बाद ये देखिए यहाँ तक लगा करके दूसरी साइड से भी मैंने इसको ऊपर से ही लगाना शुरू किया है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जब हमारी लेस होती है और हम उस पर स्टिच लगाते हैं तो एक साइड से गला बढ़ जाता है और उसमें सफाई नहीं आती, तो इसीलिए मैंने दोनों साइड से इस तरह से लेस लगाई है। ये देखिए एक स्टिच लगाने के बाद दूसरी भी मैंने इधर की साइड लगाई है, ये देखिए इस तरह से। और अब मैं दूसरी साइड से भी ऊपर से ही इसको लगाना शुरू करूंगी। ये देखिए यहाँ से मैंने दूसरी साइड पर भी ऊपर से ही लगाना शुरू किया है और ये हमारा बहुत ही खूबसूरत neck design बन करके तैयार हुआ है। और मैं उम्मीद करूंगी कि आपको ये डिज़ाइन पसंद आया है। प्लीज़ मुझे आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये आज का डिज़ाइन कैसा लगा और आज की वीडियो आपको कैसी लगी। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।